फिर से सभी का एक बार स्वागत है, most welcome all of you. चलिए, जो हम लोग का history का आपको सेशन चल रहा है, history का जो सीरीज चल रहा है, उस सीरीज में आगे सीरीज में आगे बढ़ते हुए एक पार्ट का हम लोग डिस्कशन कर चुके हैं। आज दूसरे पार्ट को देखते हैं जिसका शीर्षक है राजा किसान और नगर। ठीक है, तो आइए, इसमें पहला क्वेश्चन है कि मुद्रा राक्षस की रचना किसने की थी। रचना से संबंधित है, क्या है क्वेश्चन? क्वेश्चन है कि मुद्राक्षस की रचना किसने की थी। तो ठीक है, मुद्राक्षस की रचना किसने की थी? आपको मालूम होगा मुद्राक्षस की रचना विशाख दत्त के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा किया गया था जी? विशाख दत्त के द्वारा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा एक आंसर, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, तो आइए और सारे चीज़ों और औरों के बारे में जान लेते हैं। तो ये रहा अपना कौटिल्य भाई साहब। कौटिल्य जी के द्वारा किसका रचना किया गया था? तो बहुत ही फेमस बुक है, उस बुक का नाम क्या है? अर्थशास्त्र। बुक का नाम क्या है? अर्थशास्त्र। चूँकि आप जानते हैं कि अर्थशास्त्र किससे संबंधित होता है, तो ऐसा शास्त्र जो पैसा से संबंधित हो, जो मुद्रा से संबंधित हो, वो अर्थशास्त्र कहलाता है। चूँकि लेकिन ये था जो कौटिल्य के द्वारा अर्थशास्त्र लिखा गया था, जो ये कौटिल्य के द्वारा अर्थशास्त्र लिखा गया था, इसमें आपको राजनीति के बारे में जानकारी मिलती है। किसके बारे में जानकारी मिलती है? राजनीति के बारे में जानकारी मिलती है। और किसके किसके राजनीति के बारे में? तो जी मौर्य वंश के। कौन से वंश का? तो मौर्य वंश के राजनीति के बारे में जानकारी मिलता है। ये कौटिल्य ही था जिसकी सहायता से चंद्रगुप्त मौर्य, कौन जी? चंद्रगुप्त मौर्य ने, चंद्रगुप्त मौर्य ने कब? तीन सौ इक्कीस तीन सौ इक्कीस ईसा पूर्व में मौर्य वंश की स्थापना की थी। ठीक है, चलिए फिर आगे देखते हैं। इसमें आता है आपको मेगास्थनीज। कौन, क्या नाम आ रहा है जी? ऑप्शन सी मेगास्थनीज। तो मेगास्थनीज के बारे में जान लेते हैं। मेगास्थनीज ने क्या लिखा था? मेगास्थनीज ने लिखा था आपको इंडिका। क्या लिखा था? इंडिका। किस पुस्तक का रचना किया था इन्होंने? इंडिका पुस्तक का रचना किया था। ठीक है, इंडिका से भी किसके बारे में जानकारी मिलती है? तो जी मौर्य साम्राज्य। किसके बारे में जानकारी मिलती है? तो मौर्य साम्राज्य के बारे में। मेगास्थनीज कौन था? तो मेगास्थनीज सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। सेल्यूकस निकेटर के साथ आया था और वह चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था भ्रमण करने के लिए। और उसने क्या लिखा? इंडिका लिखा। और इंडिका के बारे में किसकी जानकारी है? तो जी मौर्य साम्राज्य के बारे में जानकारी मिलती है। ठीक है, चलिए हो गया। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो पे। क्वेश्चन नंबर दो क्या है कि मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक कौन है? जैसा कि अभी आपको कुछ देर पहले मैंने बताया है कि मौर्य, ये जो आपका कौन था? चंद्र गुप्त कौन? चंद्रगुप्त मौर्य। इसने क्या किया था? 321 ईसा पूर्व, ईस्वी नहीं, 321 ईसा पूर्व ने एक वंश की स्थापना की थी और उस वंश को किस, उस वंश को किस नाम से जानते हैं? तो उस वंश को हम लोग मौर्य वंश के नाम से जानते हैं। किस वंश के नाम से जानते हैं? उस वंश को मौर्य वंश के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो पूछ रहा है कि मौर्य वंश का प्रथम शासक कौन होगा? तो जो स्थापना करता है वही होगा, यानी आपका आंसर क्या हो जाएगा? आपका आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य, यानी कि क्या? बी ऑप्शन। क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। तो आइए बात कर लेते हैं चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी कौन था? तो बिंदुसार। यानी बात करेंगे कि चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र कौन था? तो बिंदुसार। और बिंदुसार का पुत्र कौन था? तो अशोक, ठीक है। फिर बिंदुसार के बारे में भी आगे जाना जाएगा और किसके बारे में भी आगे जाना जाएगा? अशोक के बारे में भी आगे जाना जाएगा, ठीक है। जहाँ तक बात करते हैं, थोड़ा सा आप, आपको जानकारी देते चलते हैं कि बिंदुसार के बारे में क्या कहा गया है कि यूनानी ग्रंथ में बिंदुसार, बिंदुसार को कहा है अमित्रकेटस। क्या कहा गया? अमित्रकेटस। और संस्कृत में कहा गया अमित्रघात। यानी इन दोनों का अर्थ होता है कि शत्रुओं की हत्या करने वाले को क्या कहते हैं? अमित्रघात या अमित्रकेटस। अमित्रकेटस यूनानी ग्रंथ में, अमित्रघात, अमित्रघात संस्कृत में कहा गया है। किसको कहा गया है? तो जी आपको बिंदुसार को। किसके बारे में कहा गया? तो बिंदुसार भैया के बारे में कहा गया, ठीक है। चलिए अब आगे बात करते हैं, तो इधर आ जाइए अशोक। अशोक के बारे में भी थोड़ा सा जानकारी लेते चला जाए कि अशोक, अशोक जी के बारे में क्या जानकारी लेते चला जाए कि अशोक का आपको अशोक कई नामों से आपको सुनने को मिल जाएंगे। जैसे कि अभिषेक अशोक द्वारा बहुत सारे अभिलेखों का रचना किया गया था। तो जिन जो इनका अभिलेख था, कौन सा अभिलेख? मास्की अभिलेख। कौन सा अभिलेख? मास्की अभिलेख। उसमें इनके मतलब जो नाम था अशोक, अशोक से पुकारा गया है। पुराण में अशोक को क्या कहा गया? पुराण में अशोक को अशोकवर्धन कहा गया। क्या कहा गया है? अशोकवर्धन। वहीं जब बात करते हैं ब्राह्मी लिपि में, तो ब्राह्मी लिपि में अशोक को क्या किया गया? प्रियदर्शी। प्रियदर्शी का मतलब क्या होता है कि वैसा व्यक्ति जो भगवान का क्या हो, प्रिय हो, जो लोगों का प्रिय, उसे क्या कहते हैं? प्रियदर्शी कहते हैं। तो प्रियदर्शी अशोक और अशोकवर्धन के नाम से भी क्या जाने जाते हैं? आपको अशोक जी जाने जाते हैं। चलिए अब बात करते हैं तीसरे नंबर क्वेश्चन पे। तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या है कि वेदों, क्या है जी? वेदों की संख्या कितनी है? किसकी संख्या? वेदों की। तो ऑप्शन नंबर ए वो आपका आंसर हो जाएगा, वेदों की संख्या कितनी है? चार। कौन कौन से वेद हैं जी? तो यजुर्वेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। कौन कौन सा? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। ऋग्वेद में क्या है जी? मंत्र है। यजुर्वेद में क्या है? आपको यज्ञ करने की प्रणाली है। और आपको सामवेद में क्या है? सामवेद से संगीत का जन्म हुआ है। और अथर्ववेद में क्या है? जोधा टानू, अथी, जादू, जोधा टानू, जादू टोना वशीकरण से संबंधित अथर्ववेद है। ये जो शुरू के तीन वेद हैं, कौन कौन सा है? ऋग्वेद, ठीक है, प्लस यजुर्वेद, ठीक है, प्लस आपको कौन सा? सामवेद। इन तीनों को मिलाकर क्या कहते हैं? त्रयी वेद कहते हैं। क्या कहते हैं? त्रयी वेद कहते हैं। और सबसे बाद का वेद क्या था? अथर्ववेद, ठीक है। अथर्ववेद में ही स्त्रियों की निंदा की गई है, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं, फिर देखा जाएगा। आइए चार नंबर क्वेश्चन, चार नंबर क्वेश्चन में आते हैं हम लोग। भारत के किस शासक को, भारत के किस शासक को नेपोलियन कहा गया है? तो भारत के किस शासक को नेपोलियन कहा गया, आप लोग जवाब दीजिए। तो भारत के आपको समुद्रगुप्त को नेपोलियन कहा गया। किसको नेपोलियन कहा गया है जी? समुद्रगुप्त को नेपोलियन कहा गया है, ठीक है। तो भैया समुद्रगुप्त को नेपोलियन कहा गया है, तो इसको नेपोलियन किसने कहा था, किसके द्वारा नेपोलियन कहा गया था? तो समुद्रगुप्त को नेपोलियन कहा गया था बी ए स्मिथ, एक इतिहासकार थे, उन इतिहासकार बी ए स्मिथ के द्वारा क्या बोल रहे हैं जी, B B A Smith, B A Smith साहब ने नेपोलियन कैसा आपको कैसा संज्ञा दिया था? नेपोलियन। किसका संज्ञा? नेपोलियन। किसको मिला था? तो समुद्रगुप्त को मिला था। किसको मिला था? समुद्रगुप्त को मिला था। समुद्रगुप्त किस वंश का शासक था? तो समुद्रगुप्त नाम से स्पष्ट है कि ये किस किस वंश के शासक थे? गुप्त वंश के शासक थे। तो समुद्रगुप्त से बारे में और कुछ जानकारी आप जुटा सकते हैं जो आपके एग्जाम के लिए क्या होगा, काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। तो समुद्रगुप्त से एक और जानकारी आपको सामने निकल कर आती है। क्या जानकारी निकल के आती है? इनका बहुत ही प्रचलित एक प्रशस्ति है जिसे कहते हैं आप लोग क्या, इलाहाबाद। क्या कहते हैं जी? इलाहाबाद, इलाहाबाद, इलाहाबाद की प्रशस्ति। किसकी प्रशस्ति? तो इलाहाबाद की प्रशस्ति। इलाहाबाद की प्रशस्ति किससे संबंधित है? तो समुद्रगुप्त। किससे संबंधित है? इलाहाबाद की प्रशस्ति समुद्रगुप्त से संबंधित है, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आगे नहीं बढ़ते इसमें और देखेंगे। तो किस शासक को नेपोलियन कहा गया? तो समुद्रगुप्त को कहा। किसने कहा? बी ए स्मिथ ने कहा है। समुद्रगुप्त किस वंश का शासक था? गुप्त वंश का शासक था। इलाहाबाद की प्रशस्ति किससे संबंधित है? तो समुद्रगुप्त से संबंधित है, ठीक है। इसमें और क्या देख लिया जाए हम लोग, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। इसमें देख लेते हैं कनिष्क, कनिष्क जी के बारे में देख लेते हैं। तो कनिष्क किस वंश के शासक हैं? किनके बारे में बात अभी चल रहा है? कनिष्क के बारे में। किसके बारे में बात चल रहा है? कनिष्क। कनिष्क किस वंश के शासक थे? तो कनिष्क कनिष्क आपको शासक थे कुषाण वंश के। किस वंश के शासक थे? तो कुषाण वंश के। कौन सा वंश था? कुषाण वंश। कुषाण वंश की स्थापना किसने की थी? कुजुल कडफिसस नामक व्यक्ति ने की थी। कुषाण वंश की राजधानी कहाँ थी? तो पेशावर या पुरुषपुर, ठीक है। कुषाण वंश का सबसे प्रतापी राजा कौन था? तो यही कनिष्क थे। इन्हीं कनिष्क के समय क्या होती? चतुर्थ बौद्ध संगति हुई थी। कहाँ हुई थी? कश्मीर के कुंडलवन में हुई थी, ठीक है। इन्हों ये कब गद्दी पे बैठे थे? तो ये आपको गद्दी पे बैठे थे अठहत्तर ईस्वी। कब बैठे थे? अठहत्तर ईस्वी में इनका राजारोहण होता। और जिस समय ये गद्दी पे बैठे थे उसी समय क्या किया था? एक संवत चलाया था, एक कैलेंडर चलाया था, जिसे किस नाम से जानते हैं? शक संवत। कौन सा संवत? शक संवत। और भारत और भारतीय भारत सरकार के द्वारा, किस सरकार के द्वारा? भारत सरकार के द्वारा कौन सा कैलेंडर चलाया जाता है? तो इसी को, इसी शक संवत को भारत सरकार के द्वारा मान्यता दिया गया, ठीक है।
तो कनिष्क के बारे में जो भी जानकारी था ये आप लोग आप लोगों को दे दिया गया। कनिष्क कुषाण, कनिष्क जो कुषाण वंश के शासक थे इनसे कुछ और जानकारी है। उनसे क्या जानकारी है कि सर्वोत्तम शुद्ध का शुद्ध सोना का सिक्का पूछेगा कि भारत में सर्वोत्तम शुद्ध सोने का सिक्का किनके द्वारा चलाया गया था, तो आपको किनके द्वारा चलाया गया था? कनिष्क के, सॉरी कुषाण वंश के द्वारा चलाया गया था। ये पूछा गया कि सर्वाधिक तांबे के सिक्के किस किस वंश के द्वारा चलाया गया था, तो कुषाण वंश के द्वारा चलाया गया था, ठीक है। यहाँ तक हम लोग देख लिए, हमारा चंद्रगुप्त मौर्य हो गया आपको, उसके बाद कौन सा कौन हो गया, ये आपको कनिष्क हो गया। अब देखते हैं हर्षवर्धन, हर्षवर्धन जी के बारे में। किसके बारे में देखते हैं? हर्षवर्धन। तो आइए देखते हैं हर्षवर्धन जी के बारे में। तो हर्षवर्धन सबसे पहले बात करते हैं किस वंश के शासक थे, किस वंश के शासक थे? तो हर्षवर्धन पुष्यभूति। किस वंश का? पुष्यभूति। ये आप सुन लीजिए बस, ज़्यादा इसमें इंफॉर्मेशन देना है तो लिखने पे थोड़ा ज़्यादा ही हो जाएगा। हर्षवर्धन किस वंश के शासक थे? पुष्यभूति वंश का शासक थे और ये सबसे प्रतापी शासक थे। पुष्यभूति वंश का संस्थापक कौन था? पुष्यभूति वंश का संस्थापक पुष्यभूति ही था और उसके सबसे प्रतापी शासक हुए थे हर्षवर्धन। हर्ष पुष्यभूति वंश का राजधानी कहाँ था? तो थानेश्वर था। पुष्यभूति वंश का राजधानी कहाँ था? थानेश्वर था। यानी हर्षवर्धन जिस राज्य में राज, राज्य करते, रा, राजा थे उसकी राजधानी कहाँ था? थानेश्वर था, ठीक है। हर्षवर्धन को और किस नाम से जाता है, जाना जाता है? तो शीलादित्य के नाम से जाता है। किसके नाम से जाता है? शीलादित्य के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अभी तक आपने बताया कि हमने बताया कि हर्षवर्धन किस वंश से संबंधित है? पुष्यभूति वंश। पूछ सकता है, ध्यान दीजिए, याद कीजिए, दिमाग में बैठाइए। हर्षवर्धन आपको मैंने बोला है कि जितने आयाम हो सकते हैं एक प्रश्न के जो आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उन सारे आयामों को देखा जाएगा, क्योंकि मेरे तरफ से आपको गारंटी दिया जाता है कि आपका एक क्वेश्चन नहीं छूटेगा, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आप करके आएंगे। इसीलिए एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन के सारे पहलुओं को हम लोग देख रहे हैं। तो हर्षवर्धन किस वंश के शासक हो गए? पुष्यभूति वंश के। और पुष्यभूति वंश का स्थापना किसने किया था? तो पुष्यभूति ने किया था। पुष्यभूति वंश का राजधानी कहाँ है? तो थानेश्वर है, ठीक है। आगे बात करते हैं कि हर्षवर्धन को किस नाम से जाता है? शिलादित्य के नाम से जाता है। तो एक और बहुत बढ़िया क्वेश्चन पूछता है कि हर्षवर्धन के दरबारी कवि का नाम क्या था? तो बाणभट्ट। ये फेमस इसलिए हैं क्योंकि ये हर्षवर्धन की जीवनी लिखे थे और उसका नाम क्या रखे थे? हर्षचरित। क्या रखे थे? हर्षचरित। किसने लिखा था? बाणभट्ट। बाणभट्ट कौन थे? हर्षवर्धन के आपको दरबारी कवि थे, ठीक है। एक इससे एक और महत्वपूर्ण बिंदु निकल कर था हर्षवर्धन जी से कि भारत के अंतिम हिंदू शासक कौन थे? तो ये हर्षवर्धन जी ही थे, ठीक है। इस इन्हीं के समय चीनी एक बौद्ध भिक्षु भारत आए थे जिनका नाम क्या है? हेनस्यांग। ह से हर्षवर्धन, तो ह से हर्षचरित भी होता है, ह से हेनस्यांग भी। हेनस्यांग भी कहाँ आए थे? हर्षवर्धन के समय में भारत आए थे और बौद्ध शिक्षा का, बौद्ध शिक्षा ग्रहण किया। और कितने वर्ष तक भारत रहे थे? तो पंद्रह वर्ष तक भारत रहे थे, ठीक है। तो ये हर्षवर्धन जी के बारे में भी हो गया। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं।
बात करते हैं सोलह महाजनपदों में सबसे शक्तिशाली जनपद कौन सा है। सोलह महाजनपदों में सबसे शक्तिशाली महाजनपद, तो सबसे शक्तिशाली महाजनपद भैया मगध था। कौन था? मगध था। इसके मगध के शक्तिशाली जनपद होने के कई कारण हैं। आपसे इसमें ये लॉन्ग आंसर में भी पूछ सकता है कि आप लिखिए कि आप इसके बारे में मतलब विवरण दीजिए या आप इस पर चर्चा करें कि मगध सभी शक्तिशाली महाजनपदों में कैसे शक्ति, सभी जनपदों महाजनपदों में कैसे शक्तिशाली जनपद था। तो मगध के शक्तिशाली होने के तीन चार कारण थे जो आप पॉइंट पॉइंट वाइज करके लिख सकते हैं। जैसे कि एक दो सुन लीजिए, प्राकृतिक सुरक्षा। मगध का प्राकृतिक वर्णन ऐसे था कि किसी दूसरे महाजनपद के लिए सुभेद्य नहीं था, ठीक है। यहाँ के शासक भी बहुत कुशल थे। ऐसे आप तीन चार पॉइंट करके इस पर लिख कर पॉइंट देकर उसको उसके बारे में चर्चा करके आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, आपसे ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि सोलह महाजनपदों में सबसे सबसे शक्तिशाली महाजनपद मगध कैसे था, क्यों था, इसके पीछे क्या कारण था, ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छः पे। क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर छः क्या है कि किस शिलालेख में अशोक के कलिंग विजय का उल्लेख मिलता है। तो अशोक के कलिंग विजय का उल्लेख आपको तेरहवें शिलालेख में, कौन से शिलालेख में? तेरहवें शिलालेख में, यानी छः नंबर का आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, ठीक है। देखिए जिस पाठ का, जैसे मान लीजिए आज दूसरा पाठ चल रहा है, तो इसका जो भी पहले का पंद्रह बीस क्वेश्चन आएगा उसमें डिस्कशन ज़्यादा होगा, क्योंकि उसमें सारे बिंदुओं को लेकर चला जाएगा। जैसे जैसे क्वेश्चन हम लोग आगे बढ़ेंगे तैसे तैसे पहले वाले जो पहले वाले जो क्वेश्चन आए हैं उसमें तो मैं ऑलरेडी सारे बिंदुओं का चर्चा कर दिया रहूँगा, तो आगे वाले में कम समय लगेगा, ठीक है। तो हमारा छः नंबर क्वेश्चन हो गया, सात नंबर पे आते हैं। जैसे देखिए आपको कनिष्क के बारे में बताया था, कनिष्क का राज्यारोहण कब हुआ था? तो अठहत्तर ईस्वी में। इसके साथ ही आपको क्या बताया था कि इसी समय इन्होंने एक संवत चलाया था जिसका नाम क्या है? शक संवत। और इस शक संवत किसके द्वारा अपनाया गया? तो भारत सरकार के द्वारा अपनाया गया। कनिष्क किस वंश का शासक था? तो कुषाण वंश का शासक। कुषाण वंश का स्थापना किसने किया था? कुजुल कडफिसेस ने। इसका राजधानी क्या थी? पुरुषपुर या पेशावर। सबसे ज़्यादा सोने का, शुद्ध सोने का सिक्का किसने चलाया था? कुषाण वंश ने। सबसे ज़्यादा तांबा का सिक्का किसके द्वारा चलाया गया था? कुषाण वंश के द्वारा। कनिष्क के समय बौद्ध धर्म की कौन सी संगति हुई थी? तो प्रथम शताब्दी में आपको कौन सा हुआ था? चतुर्थ बौद्ध संगति कहाँ हुई थी? कमिश कश्मीर के कुंडलवन में हुआ था। चलिए इतना सारा जानकारी आपको दे दिया, पहले ही दे चुके हैं, इसमें समय नहीं लगा, लेकिन फिर एक बार ही कर दिया। आइए, धम्म महामात्रों को किसने नियुक्त किया था? तो देखिए अशोक मौर्य वंश का एक बहुत ही प्रतापी राजा था अशोक। अशोक क्या हुआ कि अशोक का बहुत सारा समय राज्यारोहण के बाद उनका जब राज्य तिलक हुआ उसके उसके बाद बहुत सारा समय उनका युद्ध में बीत गया, युद्ध में बीता। तो जब कलिंग युद्ध हो रहा था तो कलिंग युद्ध में ऐसा हुआ कि वे सारे पुरुष को मार चुके थे। उनका ऐसा अनुमान था कि हम तो जीत चुके, लेकिन जब जैसे गए उस पर कलिंग पर कब्जा करने तो देखें कि जो कलिंग की महारानी महाराज की जो बेटी थी, पुत्री थी राजकुमारी, वह लड़ने के लिए, युद्ध करने के लिए तैयार थी। तो अशोक को उसी समय आत्मज्ञान हुआ कि ये सही नहीं है और उन्होंने अस्त्र अस्त्र शस्त्र का त्याग कर दिया था और वे आपको कौन से धर्म को अपना ली थी? बौद्ध धर्म को। बौद्ध धर्म कौन से कौन से रास्ते पर चलता था? अहिंसा के रास्ते पर चलता था। आपसे ये पूछेगा कि अशोक किस बौद्ध भिक्षु के द्वारा बौद्ध धर्म का शिक्षा ली थी? उपगुप्त। किसके द्वारा? उपगुप्त के द्वारा, ठीक है। तो महाधम्म की नियुक्ति किसने किया था? तो अशोक ने किया था। इसका आंसर क्या हो जाएगा? अशोक। आठ नंबर का आंसर क्या हो जाएगा? सी। चलिए ये नौ नंबर देखते हैं। अशोक किस वंश का शासक था? अरे भैया उसी समय से बात हो रहा है। अशोक किस वंश का शासक था? तो अशोक आपको मौर्य वंश का शासक था, ठीक है। नंद वंश का शासक कौन कौन था? तो महापद्म नंद, जो नंद वंश का स्थापना किया था। और उसी तरह आपका अंतिम शासक कौन होगा? घनानंद, जिससे क्या हुआ था कि चंद्रगुप्त मौर्य ने उसे पराजित करके क्या किया था? नंद वंश का स्थापना किया था। गुप्त वंश का स्थापना श्रीगुप्त ने किया था। आइए आगे देखते हैं दस नंबर क्वेश्चन। दस नंबर क्वेश्चन क्या है कि भारतीय इतिहास, क्या है जी? भारतीय इतिहास, भारतीय इतिहास में कौन सा काल स्वर्ण काल के नाम से जाता है? तो भारतीय इतिहास में कौन सा काल? गुप्त काल को किस नाम से जाता है? स्वर्ण काल के नाम से जाता है, ठीक है। यह गुप्त काल जिसकी स्थापना किसने की थी? श्रीगुप्त ने की थी। आइए ग्यारह नंबर, ग्यारह नंबर का, ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या है? ग्यारह नंबर क्वेश्चन की प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की थी? तो प्रयाग प्रशस्ति की रचना हरिसेन ने की थी। किसने की थी? हरिसेन। ग्यारह का आपका आंसर क्या हो जाएगा? हरिसेन हो जाएगा। क्या हो जाएगा जी? हरिसेन, ठीक है। किस क्वेश्चन का? ग्यारह का। जो ग्यारह नंबर क्वेश्चन की प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की थी? तो हरिसेन। हरिसेन किसका दरबारी कवि था? तो समुद्रगुप्त का क्या क्या था? दरबारी कवि था। और इसने किसकी रचना की थी आपको? किसकी? प्रयाग प्रशस्ति की, ठीक है। ये बाणभट्ट, बाणभट्ट अभी आपको कुछ देर पहले बताया है किसके दरबारी कवि था? हर्षवर्धन की। इन्होंने क्या लिखा था आपको? हर्षचरित। पतंजलि के द्वारा क्या लिखा गया था? पतंजलि के द्वारा लिखा गया था महाभाष्य। अष्टाध्यायी था पाणिनि का, पाणिनि के द्वारा। देखिए पाणिनि ने लिखा था संस्कृत व्याकरण जिसका नाम था अष्टाई सॉरी अष्ट अष्ट अध्यायी, और उस अष्ट अध्यायी पे भाष्य लिखा था, यानी उसको समझाने के लिए, सरल बनाने के लिए महाभाष्य किसने लिखा था? पतंजलि ने। पतंजलि ने एक और किताब लिखा था, पतंजलि जी के द्वारा एक और किताब लिखा गया था जिसका नाम क्या था? योग सूत्र, योग सूत्र। और कालिदास के द्वारा तो अनेकों किताब लिखे गए हैं, जैसे अब अभिज्ञान शकुंतलम, ठीक है, अभिज्ञान शकुंतलम, मेघदूतम, ऋतु संहारम, कुमार संभवम, रघुवंशम, विक्रमो विक्रमोर्वशीयम। देखिए जिसमें आपको अधिकतर यम आ जाए, अगर आपको याद ना हो तो क्या क्या आंसर रहेगा? कालिदास। जैसे देखिए मेघदूतम, अभिज्ञान शकुंतलम, ऋतु संहारम, कुमार संभवम, रघुवंशम, तो ये अम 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 क्या दिखाता है कि ये कालिदास ही अधिकतर जो किताब लिखे थे उनके नाम के पीछे था, ठीक है। एक और इनका फेमस किताब है मालविका अग्निमित्र। क्या है जी? मालविका अग्निमित्र। ये किनके द्वारा लिखा गया? कालिदास के द्वारा ही लिखा गया, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं बारह नंबर क्वेश्चन। बारह नंबर क्वेश्चन क्या करे कि मौर्यकालीन में टकसाल प्रधान कौन था, ठीक है। बारह नंबर क्वेश्चन क्या है जी आपको?
बारह नंबर क्वेश्चन है कि मौर्यकालीन में टकसाल, क्या है जी? टकसाल। टकसाल का प्रधान कौन था? ठीक है, तो टकसाल का प्रधान आपको लक्षणाध्यक्ष था। कौन था? लक्षणाध्यक्ष। जो टकसाल, टकसाल उसे बोलते हैं जहाँ पे सिक्के ढाले जाते हों, उसे क्या बोलते हैं? टकसाल। उसका प्रधान कौन था? लक्षणाध्यक्ष था। ठीक है, तो आइए मौर्यकालीन में जो कुछ और ऑप्शन दिया उसको देख लेते हैं। कोषाध्यक्ष किसे कहते हैं? कोषाध्यक्ष किसे कहते हैं? तो कोषगृह को, कोषगृह के अध्यक्ष को क्या कहते हैं? कोषाध्यक्ष कहते हैं। कोषगृह के अध्यक्ष को कोषाध्यक्ष कहते हैं। और कोष क्या होता है? जहाँ पे पैसे, रत्न, मणि रखे जाते हैं उसे क्या कहते हैं? कोष कहते हैं। ठीक है, जहाँ पे पैसे और मणि रत्न रखे जाते हैं उसे ही क्या कहते थे? कोषगृह। और उसका अध्यक्ष को क्या कहते थे? कोषा, कोषाध्यक्ष। ठीक है, आगे आगे बात करते हैं, इसमें कौन सा है? बी ऑप्शन, मुद्राध्यक्ष। मुद्राध्यक्ष किसे कहते थे? पासपोर्ट विभाग का अध्यक्ष। जो पासपोर्ट विभाग का अध्यक्ष था उसे क्या कहते थे? मुद्राध्यक्ष कहते थे। अब इसमें आइए पाण्याध्यक्ष, पण्याध्यक्ष, सी ऑप्शन है पण्याध्यक्ष। पण्याध्यक्ष किसे कहते हैं? तो वाणिज्य विभाग का अध्यक्ष। वाणिज्य विभाग मतलब क्या है? जिससे व्यापार व्यापार होता था उस विभाग के अध्यक्ष को क्या कहते थे? पण्याध्यक्ष कहते थे। ठीक है, एक और शब्द आता है, बताते चल रहे हैं, यहाँ पे नहीं दिया, सीताध्यक्ष। तो सीताध्यक्ष किसे कहते हैं? कृषि विभाग का जो अध्यक्ष था उसे क्या कहते थे? सीताध्यक्ष कहते थे। ठीक है, अब हम लोग बढ़ जाते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन पे। राजतरंगिणी के लेखक कौन थे? तो राजतरंगिणी के लेखक कौन थे? बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है। तेरह नंबर क्वेश्चन, कौन नंबर क्वेश्चन? तेरह नंबर। राजतरंगिणी के लेखक कौन थे? तो कल्हण। कौन थे? कल्हण। नहीं दिख रहा है तो ध्यान दीजिएगा, कौन थे? कल्हण। इस राजतरंगिणी से किसके बारे में मालूम चलती है? जम्मू एंड कश्मीर के। पूछता है आपको राजतरंगिणी में किस जगह के इतिहास के बारे में मालूम चलती है? जम्मू एंड कश्मीर के। इसके लेखक कौन थे? कल्हण थे। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन। अर्थशास्त्र और इंडिका से किस राजवंश के विषय में जानकारी मिलती है? आप याद कीजिए, जब मैंने पहला ही क्वेश्चन डील किया था उसी समय आपको बताया था कि ये दोनों किससे संबंधित है? ये दोनों आपको मौर्य वंश से संबंधित है। किससे संबंधित है? मौर्य वंश से, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। कौन वंश है? मौर्य वंश से। ये अर्थशास्त्र भी और आपको इंडिका भी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन, अर्थशास्त्र की रचना कब हुई थी? तो अर्थशास्त्र की रचना चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में हुई थी, ऑप्शन नंबर सी। पंद्रह का क्या हो जाएगा? सी। पंद्रह का क्या हो जाएगा? सी। अर्थशास्त्र की रचना कब हुई थी? चौथी शताब्दी ईसा पूर्व। ठीक है, आइए देखते हैं पतंजलि के महाभाष्य से हमें किस वंश की जानकारी मिलती है। आ गया क्वेश्चन। ठीक है, पतंजलि के महाभाष्य, अभी आपको बता दें पतंजलि ने किस पुस्तक को लिखा था? महाभाष्य का। महाभाष्य किस पे टीका लिखा गया है? अष्टाध्यायी पर। अष्टाध्यायी को किसने लिखा था? पाणिनि ने लिखा था। तो ये मौर्य काल की ही जानकारी देती है, प्राक मौर्य काल यानी पहले के जो शुरुआती मौर्य काल था उसके बारे में जानकारी कौन देता है? ये आपको पतंजलि का लिखा, वो पतंजलि जी के द्वारा लिखा गया महाभाष्य। ठीक है, आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपको कि अर्थशास्त्र के लेखक क्या, लेखक कौन है? आप आसानी से बता बता सकते हैं कौटिल्य। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा देख लिया जाए, ध्यान दे दिया जाए कि कौटिल्य के और सारे नाम क्या थे। चाणक्य, क्या नाम थे? चाणक्य।
और क्या थे? विष्णुगुप्त। क्या थे जी? विष्णुगुप्त और कौटिल्य। इन तीनों नाम से कौन पुकारे जाते? कौटिल्य पुकारे थे। और ये क्या थे? ये आपको चंद्रगुप्त मौर्य के मंत्री थे और इन्हीं की सहायता से चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना की थी। चलिए अब आगे देखते हैं। बिंबिसार का संबंध किस वंश से है? तो आप जानते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र कौन था? बिंबिसार। यानी क्या हो जाएगा आपको? मौर्य वंश। बिंबिसार को क्या कहते हैं आपको? अमित्रघात। संस्कृत में अमित्रघात का मतलब क्या होता है? शत्रुओं को मारने वाला, शत्रुओं का नाश करने वाला। आइए बज्जी को सामाजिक ग्रंथ में क्या कहा गया था? बज्जी को सामाजिक ग्रंथ में गण गण संघ कहा गया है, क्योंकि क्योंकि उस समय भी आपको राजतंत्र नहीं था, कुछ ऐसे जगह थे जो लोकतंत्र के उदाहरण थे, तो वहाँ पे शासक का चुनाव होता था, तो उसी तरह का एक जगह था, एक जनपद था, उसका नाम क्या है? बज्जी। तो बज्जी को क्या कहा गया? गण संघ कहा गया। आइए देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा? बीस नंबर। बीस नंबर क्वेश्चन क्या है? जनपद शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? कौन सा शब्द? जनपद। ठीक है, तो इसका आंसर पढ़ते हैं, जहाँ लोग मवेशी रखते हैं, ठीक है, जहाँ लोग अपना घर बनाते हैं। तो देखिए जनपद, जन मतलब लोग, पद मतलब पैर, जहाँ पे लोग रहते हैं उसी को क्या कहते हैं? जनपद। तो जहाँ पे लोग रहेंगे तो लोग अपना घर बनाएंगे, जहाँ पे रहेंगे तो क्या करेंगे? अपना घर बनाएंगे। और जब लोग रहेंगे तो अपने साथ पालतू पशु तो पालेंगे ही। तो यानी हमारा कौन? ए और बी दोनों होगा, तो हमारा ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? सी, क्योंकि सी में है ए और बी दोनों। ठीक है, तो क्लियर हो गया। चलिए अब आते हैं इक्कीस नंबर पे। इक्कीस नंबर पे क्या है जी आपको? इक्कीस नंबर पे कि पंच चिन्ह वाले सिक्के क्या सिक्के बने होते थे। पंच चिन्ह वाले सिक्के बने होते थे, तो आपको सोने के नहीं, चांदी के और तांबे के। किसके बने होते थे? चांदी और चांदी और तांबे के। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा जी हमारा? डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। पंच सिक्के किसके बने होते थे? सोने, सॉरी, चांदी और तांबे के। ठीक है, आइए बाईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अशोक द्वारा प्रचारित प्रचारित बौद्ध धर्म कहाँ प्रचलित नहीं हुआ था? तो इनके द्वारा प्रचलित बौद्ध धर्म कहाँ प्रचलित नहीं हुआ था? तो देखिए श्रीलंका में तो आप जानते हैं कि अपने पुत्र पुत्र और पुत्री को भेजे थे। जापान जापान के लोग भी क्या करते हैं? बौद्ध धर्म को मानते हैं। सूर्या और ब्रिटेन में फंसेंगे। तो देखिए ब्रिटेन वाले क्या थे? ईसाई। आप पढ़िएगा आधुनिक भारत तो आप देखे होंगे कि अठारह सौ संतानवे क्रांति में कहीं ना कहीं एक मुख्य उसके पीछे ये भी था, उसका मुख्य वजह ये भी था कि अंग्रेजों द्वारा क्या ईसाई धर्म का जोर, ईसाई धर्म को जोर जबरदस्ती से मतलब कि धर्मांतरण कराया जाता था, ईसाई धर्म को मनवाया जाता था। तो ब्रिटेन वाले क्या हो जाएंगे? ईसाई मानेंगे तो बौद्ध धर्म का प्रचलित नहीं हुआ। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा बाईस का? बी। क्या हो जाएगा? बी, ब्रिटेन। पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किसने की थी? तो भैया पाटलिपुत्र नगर की स्थापना उदयन के द्वारा की गई थी। पाटलिपुत्र कहाँ है? तो गंगा नदी के किनारे है, पवित्र नदी गंगा, गंगा माँ।
मानो तो मैं गंगा माँ हूँ, ना मानो तो बहता पानी। तो हम लोग भैया मानते हैं कि गंगा गंगा माँ है, सबसे पवित्र नदी है, क्योंकि इनके पास माँ कहा कहलाने का गुण भी है, क्योंकि पानी इनका काफ़ी दिनों तक बिना आपको बैक्टीरिया लगे, बिना कीट लगे, बिना सड़े रह जाता है, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं चौबीस नंबर क्वेश्चन पे। चौबीस नंबर क्वेश्चन थोड़ा सा आपको दिखाई नहीं देगा, थोड़ा सा मैनेज कीजिएगा क्योंकि इसका पीडीएफ ही थोड़ा ये था। आ, कह रहा है कि प्रसिद्ध ग्रंथ क्या है जी, प्रसिद्ध ग्रंथ इंडिका, क्या आपको कह रहा है इंडिका, इंडिका की रचना किसने की थी? तो मैंने आपको बता दिया था इंडिका की रचना किसने की थी, तो आपको मेगास्थनीज, किसने की थी, मेगास्थनीज ने की थी, ठीक है। उसके बाद दूसरा है कि प्राचीन भारत में धम्म की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी, तो अशोक के द्वारा। धम्म का शुरुआत किसके द्वारा किया गया था, देखिए मैं लिखते जा रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। धम्म का शुरुआत किसके द्वारा किया गया था, अशोक के द्वारा, ये डिस्कस हो चुका है पहले। उसके बाद बात करते हैं इंडिका किसके द्वारा लिखा गया था, तो इंडिका लिखा गया था आपको मेगास्थनीज, मेगास्थनीज, ठीक है, मेगास्थनीज के द्वारा लिखा गया था। चलिए आगे देखते हैं छब्बीस नंबर क्वेश्चन, महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांत में नया सिद्धांत क्या जोड़ा? तो देखिए पार्श्वनाथ ने चार सिद्धांत दिया था, लेकिन महावीर आए तो एक पांचवा सिद्धांत जोड़ दिए, जिसे पांच व्रत कहते हैं। क्या कहते हैं, पांच व्रत। और ये पांचवा व्रत क्या था आपको जी, पांचवा व्रत था आपको ब्रह्मचर्य। क्या था, ब्रह्मचर्य। क्या था जी, पांचवा व्रत ब्रह्मचर्य था, यानी ब्रह्मचर्य रहना, शादी विवाह नहीं करना, क्या है, ब्रह्मचर्य है, ठीक है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है कि कलिंग युद्ध कब हुआ था? क्या है जी सत्ताईस नंबर क्वेश्चन कि कलिंग युद्ध क्या है, कलिंग युद्ध, कलिंग युद्ध कब हुआ था, तो दो सौ इकसठ ईस्वी में। थोड़ा सा मैनेज कीजिएगा भाई, मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो खुद बहुत मुश्किल से बना रहा हूँ, तो थोड़ा सा मैनेज कीजिए, सुनिए, इसमें थोड़ा सा दिक्कत है, आगे दिक्कत नहीं होगा क्योंकि ये पेज ही थोड़ा सा अल्टर था, ठीक है। आगे आगे क्वेश्चन है कि फूट डालकर विजय प्राप्त करने का कार्य सर्वप्रथम किस राजा ने किया था? तो देखिए अभी तो आप लोग आज तक हम जानते थे कि अंग्रेजों ने क्या किया, फूट डालकर शासन करने का अधिकार, फूट डालकर शासन किया, ठीक है। लेकिन हमारे देख, देख लीजिए भारत बहुत ही विकसित था, भारत बहुत ही विकसित था। वो अलग बात है कि हम अपनी गरिमा को खो चुके हैं, हम जो थे आज वो नहीं है। फूट डालकर विजय प्राप्त करने के लिए आपको सबसे पहले कौन, कितना चालाक आदमी था, कौन, अजात शत्रु। कौन था, अजात शत्रु। ये फूट डालकर क्या करते थे जी, फूट डालकर, फूट डालकर शासन करते थे। कौन, अजात शत्रु, ठीक है। आइए तीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देख तीस नंबर, उनतीस नंबर क्वेश्चन क्या है कि जीवक, आप भी ध्यान दीजिएगा तो समझ में आ जाएगा। जीवक, जीवक पूछ रहा है कि जीवक किस वंश से संबंधित है? तो जीवक आपको हर्यक वंश से संबंधित है। किस वंश से संबंधित है? हर्यक। किस वंश से संबंधित है? हर्यक वंश से संबंधित है। तो एक चीज आप बताइए कि जो ये जीवक थे, जीवक क्या, हाँ तो जीवक वैद्य किस वंश से संबंधित है? जीवक वैद्य हर्यक वंश से। आपको क्या पूछ रहा है कि जीवक, जीवक किससे संबंधित है? तो हर्यक वंश। कौन से वंश? हर्यक वंश, ठीक है, ये हो गया। तो जीवक क्या थे? वैद्य थे, चिकित्सक थे, इलाज करते थे, ठीक है। तो हर्यक वंश जब आ गया तो हर्यक वंश का स्थापना किसने किया था? तो हर्यक वंश का स्थापना आपको बिंबिसार के द्वारा किया गया था, जिसे सोनिक भी कहा जाता है। जिसे क्या कहा जाता है? सोनिक, यानी सैनिकों का आपको बहुत बड़ा मालिक, ठीक है। तो बिंबिसार जीवक किससे संबंधित है? हर्यक वंश का। हर्यक वंश का स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो बिंबिसार के द्वारा किया गया था, ठीक है। और ये आपको हर्यक वंश को ही पितृहंता वंश कहा जाता है, क्योंकि इसी वंश में अपने पिता को मारकर पुत्र क्या करते थे? गद्दी पर बैठते थे। तो ये हर्यक वंश ही था जिसे क्या कहा गया है? पितृहंता। कौन सा वंश कहा गया? पितृहंता, ठीक है। तो ये हर्यक जीवक आ, क्या किए थे? तो जीवक ये वैद्य थे, तो बिंबिसार के द्वारा जीवक को भेजा गया था कहाँ पे? तो अवंती के राजकुमार, अवंती के राजकुमार के इलाज करने के लिए आपको कहाँ भेजा गया? भेजा गया अवंती के राजकुमार को इलाज करने के लिए बिंबिसार के द्वारा किसको भेजा गया था? जीवक को भेजा गया था, ठीक है। आइए अब तीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अपने स्वयं के खर्च के खर्च से सुदर्शन झील की मरम्मत किसने कराई थी? तो देखिए सुदर्शन झील बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। सुदर्शन झील पूछेगा, सुदर्शन झील का निर्माण कब हुआ था, किस वंश ने कराया था? तो सुदर्शन, सुदर्शन, सुदर्शन झील का निर्माण किस वंश ने कराया था? तो मौर्य वंश ने, ठीक है। मौर्य वंश, कौन सा वंश? मौर्य वंश। ये झील क्या, ये झील क्या हुआ था जी? झील आपको जीर्णावस्था में हो गया था। जीर्णावस्था में मतलब होता है कि बुढ़ापा अवस्था में आ गया था, यानी झील थोड़ा सा टूट फूट हो गया था, झील का स्थिति खराब हो गया था, तो उसको कहते हैं जीर्णोद्धार करना, यानी उसकी स्थिति को सुधार करना, फिर से उसको नया रूप देना। ये किसके द्वारा कराया गया था? रुद्रदामन के द्वारा कराया गया था। किसके द्वारा कराया गया था? रुद्रदामन द्वारा। किसके द्वारा? रुद्रदामन द्वारा, ठीक है। लेकिन आपको सुदर्शन झील का निर्माण कब होता है? आपको इसमें हुआ था, मौर्य वंश में हुआ था, लेकिन इसका आपको मरम्मत किसने कराया था? तो रुद्रदामन ने कराया था। या पूछ देगा जीर्णोद्धार किसके द्वारा किया गया था? तो रुद्रदामन के द्वारा किया गया था, ठीक है। इकतीस नंबर क्वेश्चन है कि पाटलिपुत्र नगर की स्थापना उदयन ने किस नदी के संगम पर, ठीक है, तो किस नदी पर किया गया? तो गंगा नदी पर। अब ये जानते हैं कि गंगा, सोन और पुनपुन आकर मिलते हैं, उसी के अग, उसी के किनारे पे क्या किया गया? पाटलिपुत्र नगर को बैठाया गया था। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी। गंगा नदी पूछेगा तो सबसे बड़ी नदी क्या है? गंगा नदी, तो गंगा नदी लेंगे। लेकिन किसके संगम पर, क्या पूछा है? संगम। संगम मतलब होता है नदियों का मिलन स्थल। तो क्या होगा? गंगा प्लस सोन प्लस पुनपुन। कौन सा नदी? पुनपुन। ये तीनों नदी मिलते हैं, उसी के किनारे क्या किया गया? पाटलिपुत्र नगर को बसाया गया। किसने बताया था? तो उदयन। किसके द्वारा बसाया गया था? उदयन के द्वारा बसाया गया था, ठीक है। चलिए अब देखते हैं आपको बत्तीस नंबर क्वेश्चन कि समस्त भारत ही नहीं एशिया एवं यूरोप में सर्वप्रथम हूणों को प्राप्त कर परास्त करने का श्रेय किसे प्राप्त है? तो स्कंदगुप्त का। देखिए हूणों किसको जी? हूणों, हूणों पर विजय किसने प्राप्त किया था? तो स्कंदगुप्त ने। किसने किया था? स्कंदगुप्त ने इस पे विजय प्राप्त किया था, ठीक है। आगे बढ़िए, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है जी। पैंतीस नंबर समुद्र, ये हो गया बत्तीस, तैंतीस देखते हैं। यूरोप का समुद्रगुप्त किसे कहते हैं? तो यूरोप का समुद्रगुप्त, भारत का समुद्रगुप्त नेपोलियन, आ, आ, भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहते हैं और यूरोप का समुद्रगुप्त नेपोलियन को कहते हैं, यानी एक दूसरे से चेंज है। ये देखिए नेपोलियन, नेपोलियन बराबर समुद्रगुप्त, क्या जी? समुद्रगुप्त। ये कहाँ हो जाएंगे? ये यूरोप में हो जाएंगे और ये कहाँ हो जाएंगे? भारत में हो जाएंगे, ठीक है। और ये किसके द्वारा कहा गया था? बी ए स्मिथ के द्वारा कहा गया था, समुद्रगुप्त को नेपोलियन कहा गया था, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं। भूमि अनुदान से संबंधित प्रथम अभिलेख, अभिलेखीय प्रमाण किस वंश का है? तो सातवाहन काल में भूमि अनुदान, भूमि अनुदान देना शुरू किया गया था। भूमि अनुदान किसके द्वारा शुरू किया गया था जी? तो आपको सातवाहन वंश द्वारा। किसके द्वारा? सातवाहन। सातवाहन वंश के बारे में जानिएगा कि सातवाहन वंश मातृसत्तात्मक समाज था, मातृसत्तात्मक और पितृसत्तात्मक दोनों था, ठीक है। इसका और मैं जब लेकर आऊँगा वीडियो पीडीएफ के साथ, जहाँ पे ये है वहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा मैं आपको इसको विस्तार से बताऊँगा, ठीक है। तो ये वीडियो लंबा हुआ, चलिए इतना ही रहने देते हैं, तीस मिनट का वीडियो, फिर मिलते हैं आगे। कहाँ तक हो गया था जी? बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, चौंतीस। अच्छा इसको ख़त्म कर ही लिया जाता है। देखिए अब पूछता है पाँच सौ दस में सती प्रथा का साक्ष्य वाला प्रथम अभिलेख कौन सा है? तो एरण अभिलेख है। क्या है जी? सती प्रथा। सती प्रथा का साक्ष्य किससे मिला था आपको, किस अभिलेख से? तो एरण। किस अभिलेख से जी? एरण अभिलेख से, ठीक है। आगे बात करते हैं आपको कि अशोक ने महेंद्र और संघमित्रा को बौद्ध धर्म के लिए कहाँ भेजा था प्रचार के लिए? श्रीलंका। जस्ट आगे कुछ देर पहले बताए थे कहाँ भेजा था? श्रीलंका भेजा था। किस विद्वान ने मात्र अभिलेखों के आधार पर अशोक का इतिहास लिखने का, लिखने का सामर्थ्य सफल प्रयास किया था? क्या किया था? सफल प्रयास किया था या क्या है जी? ये रहने दीजिए, ये क्वेश्चन ही समझ में नहीं आ रहा तो केवल आंसर बताने का क्या मतलब है, ये मुझे भी नहीं दिख रहा है। तो चलिए हटाइए, इसके लिए सॉरी, इसको रखिए, देखते हैं, देखकर आपको अगले वीडियो में इसका चर्चा कर दिया जाएगा। मौर्य काल का, मौर्य कला का निम्न में से कौन सर्वाधिक महत्वपूर्ण नमूना है? तो मौर्य कला का सबसे महत्वपूर्ण नमूना स्तंभ है, क्योंकि स्तंभ पर ही क्या किया जाए, स्तंभ पर ही बड़े बड़े मकानों को बैठा दिया गया था, स्तंभ पर ही बड़े बड़े मकानों को बैठा दिया था। तो मौर्य काल का सर्वाधिक महत्वपूर्ण नमूना स्तंभ है। गुप्तों के काल में कौन चीनी यात्री भारत आया था? तो गुप्तों के काल में चीनी यात्री आया था फाहियान। कौन आया था? फाहियान। फाहियान कहाँ आया था?
गुप्त काल में, ठीक है, और हर्षवर्धन के काल में, गुप्त काल के बाद जो गुप्तोत्तर काल आता है उस समय हर्षवर्धन के काल में कौन आया था? तो हर्षवर्धन के काल में आया था हेन श्यांग। कौन आया था? हेन श्यांग, ठीक है। तो चालीस तक रहने दीजिए, आगे मिलते हैं आपको, तो अगले वीडियो में बात कर लेते हैं या देख लेते हैं। चलिए इसको ख़त्म ही कर देते हैं, थोड़ा सा लंबा वीडियो देख लीजिए, उसके बाद तीसरा पार्ट लेकर आएंगे। है कि मेगास्थनीज किसके दरबार में भारत आया, मेगास्थनीज भारत में किसके दरबार में आया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। सेल्यूकस निकेटर का आपको क्या था, सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। और सेल्यूकस निकेटर का राजदूत मौर्य के दरबार में क्यों आता है? क्योंकि सेल्यूकस निकेटर की जो पुत्री थी हेलिना, हेलिना का शादी किससे हुआ था? चंद्रगुप्त मौर्य से हुआ था। तो अपने राजदूत को भेजा गया था मेगास्थनीज को, और मेगास्थनीज ने क्या लिखा था? इंडिका पुस्तक लिखा था। क्या लिखा था? इंडिका पुस्तक लिखा था। समुद्रगुप्त की जानकारी किससे मिलती है? तो प्रयाग प्रशस्ति से निकलती है। किससे मिलती है? प्रयाग प्रशस्ति से, ठीक है। अब आइए, नवरत्न किस दरबार, किस शासक दरबार में रहते थे? तो नवरत्न रहते थे आपको चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। किसके रहते थे दरबार में? तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबार में कौन रहते थे? नवरत्न रहते थे। अभिज्ञान शकुंतलम, आपको कालिदास के रचना के बारे में बता रहे थे, इसका क्या हो जाएगा? अभिज्ञान शकुंतलम का रचनाकार आपको हो जाएगा कालिदास। बाणभट्ट ने किस तरह हर्ष, हर्ष सहित कौटिल्य ने क्या लिखा था? अर्थ, अर्थशास्त्र। अश्वघोष के द्वारा क्या लिखा गया था? अश्वघोष, अश्वघोष, अश्वघोष। आप कमेंट कीजिए कि अश्वघोष ने किस पुस्तक को लिखा था, ठीक है। अभी मैं मिस कर रहा हूँ, आप लिखिएगा, तो थोड़ा सा तेजी में हूँ ना तो सोच के बताया था। आप अश्वघोष को, आप अश्वघोष ने कौन सा पुस्तक लिखा था, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट डालिएगा। प्राचीन भारत में, आ, प्राचीन भारत में अभिलेख की शुरुआत किस शासक ने की थी? तो अभिलेख की शुरुआत अशोक के द्वारा किया गया था। अभिलेख का शुरुआत किसके द्वारा किया गया था? अशोक के द्वारा। अभिलेख का शुरुआत किसके द्वारा किया गया? अशोक के द्वारा किया गया। अभिलेख तेरहवें अभिलेख में क्या मिलता है? कलिंग युद्ध के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है। किस शासक को प्रियदर्शी कहा जाता है? आपको शुरू में ही बताया थे प्रियदर्शी किसको कहा जाता है? अशोक को। अशोक और क्या कहा जाता है? प्रियदर्शी अशोक, ठीक है। आइए देखते हैं सत्ताईस नंबर क्वेश्चन। मेगास्थनीज ने अपने यात्रा वृत्तांत में भारत के समाज को कितने सात वर्ण में बांटा है? कितने कितने भागों में? सात। मेगास्थनीज ने सात में, मेगास्थनीज के द्वारा सात और अर्थशास्त्र में छह भागों में, अर्थशास्त्र ने छह और मेगास्थनीज ने सात, ठीक है। एलोरा में कैलाश मंदिर का निर्माण किस राजवंश ने कराया था? तो एलोरा का जो कैलाश मंदिर है, कैलाश मंदिर किससे संबंधित है? शिव भगवान से। किससे? शिव जी से, ठीक है। इसका निर्माण किसने करवाया था? तो राष्ट्रकूट शासक, राष्ट्रकूट वंश के द्वारा कराया गया था, ठीक है। आइए बात करते हैं उनचास नंबर क्वेश्चन। उनचास नंबर क्वेश्चन में पुराणों की संख्या कितनी? पुराणों की संख्या अट्ठारह है। पुराणों की संख्या कितनी है? अट्ठारह। तक्षशिला विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो तक्षशिला विश्वविद्यालय पाकिस्तान में स्थित है। स्थित था। तक्षशिला कहाँ पे था? तो पाकिस्तान में स्थित था। धर्म की शुरुआत किसने की? तो बार बार क्वेश्चन V.V.I क्वेश्चन है, ये आएगा ही। धर्म की शुरुआत आपको किसके द्वारा की गई थी? अशोक के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? अशोक के द्वारा। तो आपको इसमें थोड़ा सा पीडीएफ में थोड़ा सा आपको ये थोड़ा सा कष्ट झेलना पड़ा। तो ऐसा है कि भाई साहब ये जो पीडीएफ ही था, ये जो आपको फोटोकॉपी ही था, मतलब जो ये आपको लिखा गया था ये उसी तरह का था। मैंने पूरा प्रयास किया कि इसको सही से ले सकूं, लेकिन फिर भी नहीं हो पाया, इसके लिए क्षमा कीजिएगा। अगले जो वीडियो मिलते हैं अगले वाले पार्ट में, पार्ट थर्ड में, तो आपको वही क्वेश्चन दिया जाएगा जो क्वेश्चन का आपको क्या होगा, फ्रेश पीडीएफ होगा। तो चलिए वीडियो लंबा हो गया, मिलते हैं अगले वीडियो में। आपको आ, देखने के लिए धन्यवाद। और देखिए आप ध्यान से पढ़िए, बस वीडियो को एक से दो बार देख लीजिए, मेरा गारंटी है कि आप क्या कीजिएगा, हंड्रेड परसेंट आप क्वेश्चन को करके एक भी ऑब्जेक्टिव आपसे नहीं छूटेगा। केवल इतिहास का नहीं, मैं सारे विषय का सीरीज लेकर आने वाला हूँ आप लोगों के लिए। ये यूट्यूब से देखिए बात समझिए, मेरा यूट्यूब चैनल बने हुए लगभग दो ढाई साल होने वाला है, लेकिन आप उस पर वीडियो देखिएगा कि वीडियो तभी आता है, हम लोग तभी मतलब मतलब कि ज़्यादा एक्टिविटी हम लोग को तभी बढ़ता है जब लॉकडाउन की स्थिति उत्पन्न होती है। मेरा इससे कोई कमाने का मेन मकसद नहीं है, मेन मतलब नहीं है, तो इस पर लगातार कंटिन्यू वीडियो आते रहता। मैं बस आप लोगों के हेल्प करने के लिए एक माध्यम के रूप में हमेशा खड़ा था, खड़ा हूँ और खड़ा रहूँगा। जब जब मेरी ज़रूरत पड़ेगी तब तब मैं आपके काम आऊँगा, ठीक है, ये मेरा वादा है, ठीक है। तो आप भी इसको देखिए, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए कि जब मेहनत हो रहा है तो सही दिशा में मेहनत हो। मान लीजिए जब मेहनत हो ही रहा है तो सही दिशा में मेहनत हो, यानी सारे लोग इससे लाभान्वित हो, ठीक है। चलिए विशेष बात करते हैं अगले वीडियो में, ठीक है। Bye bye, tata, take care, ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में।